People's conference के सीनियर लीडर Khursheed Alam ने रिजाइन किया है और Khursheed Alam एक जाना माना चेहरा यहाँ पर माना जाता है kashmir में। पहले वो पीडीपी में थे और उसके बाद पीडीपी को भी उन्होंने खैराबाद किया था, उसके बाद उन्होंने People's conference ज्वाइन की थी। करीब करीब डेढ़ साल के बाद ही आज लोकसभा इलेक्शन जब हुए और लोकसभा इलेक्शंस में एक भारी हार People's conference को नॉर्थ kashmir में देखना पड़ा और उसके बाद यहाँ पर कहीं एक चेंज जो है ग्राउंड पर देखी जा रही है। उसमें कहीं एक सरकर्दा लीडर्स एक पार्टी एक पार्टी को छोड़ दूसरी पार्टी में अब फिर से शामिल हो रहे हैं। इवन की कुछ लीडर्स तो ऐसे हैं जिनकी घर भी वापसी हो रही है। हाल ही में हमने देखा कि बशारत बुखारी ने भी पीडीपी को ही फिर से चुना और फिर से पीडीपी को ज्वाइन किया। आज बड़ी खबर यह है कि Khursheed Alam ने People's conference का हाथ छोड़ दिया है। अब जिस तरह से जराए से हमें मालूम हुआ है, People's conference से निकलने के बाद Khursheed Alam फिर से पीडीपी ज्वाइन कर सकते हैं। ये अभी फिलहाल जो कयास आ रहे हैं वो की जा रही है, लेकिन इसमें अभी तक सदाकत नहीं है जब तक कि हम Khursheed Alam से खुद ना बात करें, क्योंकि यहाँ पर हमने भी चाहा था कि उनसे बात करें, लेकिन कुछ मसरूफियात की वजह से उन्होंने कहा कि थोड़ी देर के बाद हम इस पर बात कर सकते हैं। तो आप थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, हम चाहेंगे कि Khursheed Alam से हम बात करें, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार के बाद वो आ, मिल सकते हैं और उनसे हम बात भी कर सकते हैं। आपको मैं बताऊं कि लोकसभा इलेक्शंस के बाद यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इस तरह के जो लीडर्स हैं, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ में बहुत सारे ऐसे लीडर्स थे जिन्होंने एक पार्टी को छोड़ दूसरी पार्टी ज्वाइन की थी। और आज ये भी बताया जाता है कि कहीं एक पॉलिटिकल पार्टीज़ में जो लीडर्स हैं वो पार्टीज़ को सलाम कर सकते हैं और दूसरी पार्टी को वो ज्वाइन कर सकते हैं, यानी कि एक पार्टी को छोड़ दूसरी पार्टी को वो ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें दर्जन भर ऐसे लीडर जो है आने वाले वक्त में दूसरी पार्टियां ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें खासकर जो इफेक्ट है वो यहाँ पर दो तीन पार्टीज पर पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर अभी जिस तरह से खबरें आ रही है उसमें कहीं एक सरकर्दा लीडर जो है वो पार्टियों को छोड़ जो अपनी पार्टी थी, यानी कि अपनी पार्टी की मैं नहीं बात कर रहा हूं, जो उनकी पहले पार्टी हुआ करती थी, यानी कि पीडीपी से कुछ लोग जो है भाग गए थे, उसके बाद फिर से वो पीडीपी में शामिल हो सकते हैं, लेकिन अभी हम उनका नाम यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं कर सकते हैं। करीब करीब दर्जन भर ऐसे लीडर्स हैं जो कांग्रेस और पीडीपी में अब शमूलियत करने जा रहे हैं। आपको मैं बताऊं कि कुछ दिनों के बाद आपको ये खबर भी सुनने को मिलेगी कि बड़े सरकर्दा लीडर जो है कांग्रेस में भी शमूलियत करने जा रहे हैं, जो कांग्रेस को छोड़कर गए थे, और पीडीपी में भी कहीं एक लीडर्स वापस आ रहे हैं जिन्होंने पीडीपी को खैराबाद कहा था, लेकिन अभी ये कयास आराइयाँ हैं, आने वाले दिनों में एक पॉलिटिकल स्ट्रोम जो है वो हम कह सकते हैं कि आने वाले आने वाला है। और उसमें फिलहाल अभी की जो खबर थी, जो हमारे साथ लेट जुड़े हैं, उनके लिए मैं फिर से बताऊं कि जो People's conference के Khursheed Alam है उन्होंने पार्टी से रिज़ाइन किया है। अब वो कहां पर जाएंगे, क्या करेंगे, वो अभी थोड़ी देर के बाद पता चलेगा जब हम उनसे बात करेंगे। लेकिन ये कयास आ रहा है काफ़ी ज़्यादा गर्म है कि वो पीडीपी का हाथ फिर से थाम सकते हैं। फिर जानन वानी, JK news today, Srinagar.